Welcome to bull invest Dhan series के एक और वीडियो में आज हम बात करेंगे आप कैसे stop loss order प्लेस कर सकते हो धन के वेबसाइट के ऊपर। देखो stop loss order क्या होता है ये मैंने एक डिटेल वीडियो में बनाई हुई है। अगर आपको थोड़ी भी कंफ्यूजन है तो आप उसे चेकआउट कर लेना, वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो अभी डिस्कस करते हैं आप कैसे Dhan website के ऊपर Stop Loss order को लगा सकते हो। सिंपली आपको Dhan web के ऊपर लॉगिन कर लेना है। धन आप सर्च करो एंड उस पर क्लिक करो, आपको यहाँ पर Dhan web का ऑप्शन नज़र आएगा, उस पर क्लिक करना है, अपना सिक्स डिजिट का पिन डालना है एंड अपने आप को लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन होते हो आपके सामने कुछ ऐसा होम इंटरफेस खुल के आता है। अब देखो स्टॉप लॉस लगाने के लिए हमें क्या चाहिए, किसी भी शेयर पर हम ये स्टॉप लॉस लगा कर देख लेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। तो यहाँ आपके पास वॉच लिस्ट है लेफ्ट साइड पर, आप चाहो तो डायरेक्टली वॉच लिस्ट सेक्शन में जाकर चूज़ कर सकते हो। यहाँ पर हम एक भारत पेट्रोलियम इसको चूज़ करते हैं एंड इसके ऊपर स्टॉप लॉस लगाकर देखेंगे। सिंपली आपको क्या करना है, बाय पर क्लिक करना है। या अगर आप चाहते हो कि मुझे पहले इस शेयर के फंडामेंटल्स चेक करते हैं तो सिंपली आप स्क्रॉल डाउन करो, आपके इस शेयर के फंडामेंटल्स सारे कुछ यहाँ पर दिख जाएंगे। तो आपको अच्छे से समझ आएगा मुझे इस शेयर में बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है, क्या करना है। सो यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो सारे डिटेल्स आपको दिख रहे हैं, लाइव आपको देख रहे हैं कितना बाय ऑर्डर चल रहा है मार्केट में, कितना सेल ऑर्डर चल रहा है इस शेयर को लेके। So simply stop loss order लगाने के लिए बाय पर क्लिक करो, अगर आप सेल करना चाहते हो तो सेल पर क्लिक करो। सिंपली यहाँ पर आप देख सकते हो कवर ऑर्डर को आपको चूज़ करना पड़ेगा, इसके अंदर आपको ऑप्शन मिलता है Stop Loss order लगाने का। मार्केट प्राइस पर अगर आप खरीदना चाहते हो तो मार्केट प्राइस रहने दो, अगर आप लिमिट प्राइस पर बाई करना चाहते हो तो लिमिट प्राइस पर कर लो। अब मार्केट प्राइस लिमिट प्राइस क्या होता है ये सारे वीडियोस मैंने पहले से बनाए। Dhan APP के रिलेटेड एक सेपरेट प्लेलिस्ट है धन ए टू जेड, आप वो चेक कर लेना, आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएगी। सिंपली आपको जो भी स्टॉप लॉस लगाना है आप वहाँ पर लिख दो। जैसे इस शेयर की प्राइस है 313, हमने स्टॉप लॉस लगाया है 300 का एंड सिंपली बाय पर क्लिक कर देना है। जैसे ही बाय हो जाएगा यानी आपका ऑर्डर प्लेस हो चुका है, आपने इस शेयर को मार्केट प्राइस पर ख़रीद लिया है। अब अगर इस शेयर की प्राइस नीचे जाती है, 300 के नीचे जाती है, तो 300 के ऊपर ऑटोमेटिकली मेरा ये शेयर सेल हो जाएगा। तो ये था सिंपल प्रोसेस कैसे आप Stop Loss order को यूज़ करोगे। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि शेयर मार्केट से रिलेटेड आपको बहुत सारे यूज़फुल वीडियोस इस चैनल पर मिलेंगे।